हेलो गाइस, आज हमारा entomology से रिलेटेड एट्थ लेक्चर है और इस लेक्चर में हम insect के लेग के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। insect में थ्री पेयर ऑफ लेग होते हैं जो कि हर एक थोरेसिक सेगमेंट पर एक एक पेयर ऑफ पाए जाते हैं। प्रोथोरेक्स पर वन पेयर, मेसोथोरेक्स पर वन पेयर और मेटाथोरेक्स पर वन पेयर। जो प्रोथोरेक्स पर पाए जाते हैं उन्हें हम फोर लेग बोलते हैं, जो मेसोथोरेक्स पर पाए जाते हैं उन्हें मिडिल लेग और जो मेटाथोरेक्स पर पाए जाते हैं उन्हें हाइंड लेग बोलते हैं। जो टेक्सोन नेम है हेक्सापोडा, वो ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसमें हेक्सा का मतलब सिक्स और पोडा मतलब फुट, यानी कि सिक्स फुट। जो थ्री पेयर ऑफ लेग है वो सिक्स होते हैं, मतलब एक एक पेयर है तो थ्री पेयर है तो सिक्स लेग हो गए। हेक्सापोडा में भी कुछ एक्सेप्शन है जिनमें लेग नहीं होते हैं, जो अपोडस होते हैं, और कुछ ऐसे insect हैं जिनमें लेग बाद में रिड्यूस हो जाते हैं, फिर बाद में ख़त्म हो जाते हैं। अब है स्ट्रक्चर ऑफ लेग। insect के लेग में छः कंपोनेंट होते हैं जो कि है coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus और pretarsus. जो ये सेगमेंट है ये फ्रीली मूवेबल होते हैं क्योंकि इनके बेस पर मसल्स इंसर्टेड रहती है, जिसके द्वारा ये फ्रीली मूवेबल रहते हैं। यह लेग का स्ट्रक्चर एक सिंपल लेग का स्ट्रक्चर है ये, जिसमें ये है coxa, ये वाला, इसके बाद ये नीचे छोटा सा ये है trochanter, इसके बाद ये है femur, फिर है ये tibia, इसके बाद ये सॉरी ये यहाँ तक, ये यहाँ से यहाँ तक, ये टार्सा, tarsus और ये छोटा सा जो पार्ट है ये है pretarsus. अब हम पढ़ेंगे coxa के बारे में। Coxa एक शॉर्ट और हार्ड पार्ट होता है ये, और इसका शेप जो है अलग-अलग insect में अलग-अलग तरीके से होता है। ये जनरली फ्रीली मूवेबल होता है। ये जो प्रॉक्सिमल पार्ट होता है coxa का उसे सब coxa बोलते हैं, और इस सब coxa में एक कप लाइक डिप्रेशन होता है जो कि प्रोथोरेसिक प्लूरन पर अटैच होता है, जिसे कोक्सल कोरियम बोलते हैं। फिर है trochanter, ये भी एक स्मॉल सिंगल सेगमेंटेड और फ्रीली मूवेबल होता है coxa पर वर्टिकल डायरेक्शन। Coxa पर ये वर्टिकल डायरेक्शन में फ्रीली मूवेबल होता है और ये नीचे से femur से अटैच रहता है। trochanter जो है कुछ insect जैसे कि ड्रैगन फ्लाई हो गया, डेमसन फ्लाई और इक्न्यूमोनिड वास्प, इसमें टू सेगमेंटेड दिखाई देता है। इसके बाद है femur. Femur जो है वो लेग का लार्जेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट है।
इसका साइज़ जो है वो टिबियल एक्सटेंशन मसल पर डिपेंड करता है। जो लार्वल insect होता है उनमें इसका साइज़ जो है वो स्मॉल होता है और जो ऑर्थोप्टेरा है, जो जंप जो जंपिंग ऑर्थोप्टेरा है, उनके हाइंड लेग में इसका साइज़ जो है वो बड़ा रहता है। femur पर कुछ स्पाइन और क्यूटिकुलर modification होता है जो कि हम प्रीडेटरी insect है उनमें देख सकते हैं, उनमें होते हैं, मतलब ये स्पाइन और कुछ जो modification है वो प्रीडेटरी insect में होते हैं। इसके बाद है tibia. tibia भी लॉन्ग और सिलेंडर होती है, सिलेंडर का आकार की होती है। ये femur की तरफ थोड़ी सी बेंट रहती है ताकि जो tibia की साफ्ट है उसको ये उसको ये femur की तरह और बेंट होने में हेल्प करते हेल्प कर सके, ताकि जो insect है वो ज़्यादा अच्छे से लोकोमेट्री पावर उनमें ज़्यादा अच्छे से हो सके। जैसे कि ग्रास होपर वगैरह है उनमें ये इस तरह से हेल्प करती है ताकि insect को ज़्यादा पावर मिल सके लोकोमोशन में। इनमें स्पाइंस भी होते हैं जो कि ग्रूमिंग के लिए होते स्पाइन जो कि ग्रूमिंग के लिए होते हैं और जो और लोकोमोशन में हेल्प कर सके, इसीलिए इनमें स्पाइंस भी होते हैं। बहुत सारे इस insect जो है उनमें एपिकल और सब एपिकल मूवेबल स्पूर होते हैं tibia पर। tarsus ये भी एक सिंपल और अनडिवाइडेड सेगमेंट होता है होलोमेटाबोलस larva और जो बेसल हेक्सापोड जैसे कि प्रोटेरोन और कोलम्बेला है उनमें होता है ये अनडिवाइडेड सेगमेंट। कोलम्बेला में tarsus और tibia जो है वो फ्यूज्ड होकर एक सिंगल टीबियो tarsus बना लेते हैं। बहुत सारे insect में जो tarsus होता है वो टू टू फाइव सेगमेंटेड होता है जिसे हम tarsomere बोलते हैं। जो वेंट्रल सरफेस होती है tarsomere की उस पर एक पेड पेड होते हैं जिन्हें हम टार्सल pulvilli बोलते हैं, जो कि स्मूथ सरफेस पे मूवमेंट के लिए हेल्प करते हैं और ये स्पेशली वेल डेवलप्ड होते हैं ऑर्थोप्टेरा में। इसके बाद है प्री प्री tarsus. Pre tarsus को हम एक्रोपोड और पोस्ट tarsus भी बोलते हैं। ये जो टार्सल सेगमेंट है उसके डिस्टल एंड से अराइज होते हैं। इनमें a pair of movable lateral claw होता है और इनके बीच में एक मीडियन पेयर होता है जिसके जिसे हम Arolium बोलते हैं और एक मीडियन ब्रिसल होती है जिसे एम्पोडियम बोलते हैं। जो वेंट्रल साइड है प्री tarsus की उस पर मीडियन प्लेट और एंग्यूटेक्टर होता है जो कि फ्लेक्सर मसल्स को फ्लेक्सर जो मसल्स होती है क्लाउस की उनको अटैच करने के लिए यूज़ होता है।
अब हम पढ़ने वाले हैं लेग्स के जॉइंट्स के बारे में। सेगमेंट के बीच में एक जो झुका हुआ पार्ट होता है उसे जॉइंट्स बोलते हैं और इन जॉइंट्स पर एक कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है जो कि स्क्लेरोटाइज्ड होता है, इसे हम कॉन्डाइल बोलते हैं। ये जॉइंट्स जो है वो लेग्स के मूवमेंट या लेग को मूवमेंट प्रोवाइड करने के लिए यूज़फुल होते हैं। उनको मूवमेंट या मैकेनिकल इफिशियंसी के लिए यूज़ होते हैं लेग की। जो Coxa और बॉडी के बीच में एक आर्टिकुलेशन होता है वो आर्टिकुलेशन जो है लेग को ऊपर नीचे मूव करने में हेल्प करता है। आर्टिकुलेशन या ये जॉइंट जो है वो लेग को जो है ऊपर नीचे आगे पीछे सॉरी आगे पीछे मूवमेंट करने के लिए हेल्प करता है। और जो Coxa और trochanter के बीच में जो आर्टिकुलेशन होता है वो लेग को ऊपर नीचे लिफ्ट करने में हेल्प करता है। लेग के जॉइंट जो है वो टू types के होते हैं, मोनोकॉन्डाइलिक जॉइंट और डाइकोंडाइलिक जॉइंट। मोनोकॉन्डाइलिक जॉइंट ये सिंगल पॉइंट आर्टिकुलेशन होता है, ये बॉल है सॉकेट जैसा होता है और ये डोर्सली सिचुएटेड रहता है। ये फ्री मूवमेंट को अलाउ करता है और ये जनरली जो लार्वल insect होते हैं उनमें पाया जाता है। जैसे कि ये स्ट्रक्चर इसमें देख सकते हैं, ये मोनोकॉन्डाइलिक जॉइंट है। उसके बाद है डाइकोंडाइलिक जॉइंट। इसमें एंटीरियर और पोस्टीरियर कॉन्डाइल होते हैं और ये डोर्सल और वेंट्रल साइड पर होता है। ये हम ट्रोकेंटोफीमरल जो जॉइंट है उसमें इसको देख सकते हैं। ये जो है एडल्ट में पाया जाता है और ये मूवमेंट को लिमिट करता है, मतलब मूवमेंट की गति को ये सीमित कर लेता है। जैसे कि इस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं ये डाइकोंडाइलिक टाइप का जॉइंट है, ये, ये डोर्सल और वेंट्रल दोनों साइड पर पाया जाता है। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं modification ऑफ लेग्स। लेग्स के modification में पहला है कर्सोरियल, जिसे हम रनिंग टाइप के लेग भी बोलते हैं। इसमें सारे जो लेग, इसमें जो लेग होते हैं, जो तीनों लेग होते हैं वो जनरली वेल डेवलप्ड रहते हैं और इनमें ज़्यादा कोई स्पेशल टाइप का modification नहीं होता। femur इसमें ज-, स्वेलन टाइप की नहीं होती है, ज़्यादा फुली हुई नहीं रहती है।
इस टाइप के लेग जो है वो कॉकरोच के जो सारे तीनों टाइप के जो लेग होते हैं कॉकरोच के, वो कर्सोरियल टाइप के लेग होते हैं। और इस टाइप के लेग की वजह से जो कॉकरोच का मूवमेंट है, स्पीड है कॉकरोच की, वो 4.6 किलोमीटर पर आवर होती है, क्योंकि ये रनिंग टाइप के लेग है तो रनिंग करने में उनको हेल्प करते हैं। जैसे कि ये स्ट्रक्चर इसमें देख सकते हैं, ये femur एकदम फूला हुआ नहीं है और ये जो लेग है इस टाइप का लेग जो है वो कर्सोरियल टाइप के लेग है। इसके बाद है एम्बुलेटरी, जिसे हम वॉकिंग टाइप के लेग भी बोलते हैं। इसमें femur और tibia जो है वो लॉन्ग होती है और Coxa ये सेपरेट रहती है। प्री tarsus पर लॉन्ग क्लाव्स पाए जाते हैं। इस टाइप के लेग जो है वो फोर लेग और मिडिल लेग जो है ग्रासहोपर के वो एम्बुलेटरी टाइप के होते हैं। ये स्ट्रक्चर है एम्बुलेटरी टाइप के लेग का। इसमें ये femur और ये tibia ये दोनों लॉन्ग है और ये जो प्री tarsus है इस पर ये दो क्लाव हैं। ये इसके बाद है saltatorial leg, जिसे हम जंपिंग लेग भी बोलते हैं। इसमें भी femur और tibia इलोंगेटेड रहती है। tibia जो है वो जब ग्राउंड पर स्ट्राइक होती है तो ये लीपिंग का काम करती है और tibia के एंड पर फोर स्पूर पाए जाते हैं जो कि ग्रिप प्रोवाइड करता है। जब किसी भी insect को या किसी भी सबस्ट्रेट को ये पकड़ लेते हैं तब उसमें ग्रिप प्रोवाइड करने का काम करता है। इस टाइप के लेग जो है वो ग्रासहोपर और ग्राइलिड में होते हैं। जो हाइंड लेग होते हैं ग्रासहोपर और ग्राइलिड के वो साल्टाटोरियल टाइप के होते हैं। जैसे कि इस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं, ये femur है और ये tibia ये इलोंगेटेड है और ये एंड है tibia का, इस पे ये स्पूर पाए जाते हैं, फोर स्पूर रहते हैं ये। इसके बाद है फोजोरियल टाइप के लेग, जिन्हें हम डिगिंग लेग भी बोलते हैं। इसमें tibia और tarsus जो है वो शॉर्ट रहते हैं और ब्रॉड रहते हैं और इनमें एक टीथ जैसा प्रोजेक्शन भी होता है। टिम्पेनम जो है वो फोर tibia पर प्रेजेंट होते हैं। ये लेग जो है वो मोल क्रिकेट और डंग रोलर में पाए जाते हैं। जो मोल क्रिकेट और डंग रोलर होते हैं उसके फ्रंट लेग ये फोजोरियल टाइप के होते हैं। इस स्ट्रक्चर में हम देख सकते हैं ये टीथ जैसा प्रोजेक्शन है, ये जो कि मिट्टी को खोदने के लिए यूज़ किए जाते हैं, डिगिंग करने के लिए यूज़ किए जाते हैं।
इसके बाद है raptorial leg, जिन्हें हम ग्रास्पिंग लेग भी बोलते हैं। इनका लोकोमोशन में यूज़ नहीं होता है इस टाइप के लेग का। इसमें Coxa जो है वो लॉन्ग होती है और मोबाइल होती है। femur पर स्पाइन पाए जाते हैं और सेंट्रल में इनमें लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव्स भी पाए जाते हैं femur में। tibia नैरो होती है और इसमें भी ब्लेड जैसे स्पाइन होते हैं जो कि femur के जो ग्रूव होते हैं उनमें फिट हो जाते हैं। जब ये insect या किसी भी प्रे को पकड़ते हैं तो उसमें उसको पकड़ते हैं तो इसको पकड़े रखने के लिए, जकड़े रखने के लिए ये जो ग्रूव्स में फिट हो जाते हैं ये स्पाइंस। tarsus में फाइव tarsomere होते हैं और इस टाइप के लेग जो है वो फ्रंट लेग होते हैं प्रेयिंग मैंटिस के। जैसे कि ये स्ट्रक्चर है, इसमें ये Coxa लॉन्ग है और ये femur है। इसमें ये स्पाइंस है, ये छोटे छोटे, और इन स्पाइंस के बीच में एक ग्रूस भी है, ये खास टाइप के है। ये ग्रूस में ये जो टी ये tibia है, इसके ये छोटे छोटे जो स्पूर है ये इन ग्रूस में अच्छे से फिट हो जाते हैं ताकि insect को जो है या किसी भी प्रे को ये अच्छे से पकड़ के रख सके। इसके बाद है natatorial leg, जिन्हें हम स्विमिंग लेग बोलते हैं। इस टाइप के लेग में हाइंड लेग जो है वो पेड लाइक होते हैं। tibia, femur और जो फर्स्ट फोर tarsomere होते हैं वो शॉर्ट और ब्रॉड होते हैं और इनमें डेंस हेयर्स पाए जाते हैं। ये लेग जो है वो हाइंड लेग होते हैं वाटर बीटल और वाटर बग्स के। जैसे कि इस स्ट्रक्चर में हम देख सकते हैं ये लास्ट में ये स्पूर है, हेयर्स है, मतलब ये जो कि स्विमिंग में हेल्प करते हैं। इसके बाद है स्केंसोरियल, जिन्हें हम क्लिंजिंग लेग बोलते हैं। इस टाइप के लेग में tibia स्टाउट होती है और एक साइड पर इसमें थंब जैसा प्रोसेस होता है, थंब जैसा प्रोसेस होता है, इसमें थंब जैसा दिखाई देता है वो। जो tarsus होता है वो सिंगल सेगमेंटेड होता है और pretarsus में एक सिंगल लॉन्ग कर्व्ड क्लाव होता है, क्लाव जैसा होता है pretarsus पर, जो कि यूजुअली ये फिट हो जाता है। ये जो थंब जैसा दिखता है, इस थंब जैसा है tibia पर, उसमें फिट हो जाता है। जब इसे क्लिंजिंग करना हो, किसी भी होस्ट के हेयर में लटकना हो, तब ये इस थंब में फिट हो जाता है। इस टाइप के लेग जो है वो हेड लाउस में पाए जाते हैं। जो हेड लाउस है उसके हेयर, उसके जो लेग है वो स्केंसोरियल टाइप के होते हैं। जैसे कि ये स्ट्रक्चर है, इसमें ये थंब जैसा है और ये लॉन्ग क्लाव है। ये जब क्लिंजिंग करती है ये तो ये एकदम फिट हो जाता है इसमें, ताकि अच्छे से पकड़ के रख सकें। इसके बाद है बास्केट लाइक लेग।
ये लेग जो है वो ड्रैगन फ्लाई और डेमसन फ्लाई के जो लेग्स हैं ये बास्केट लाइक होते हैं। थोरेसिक सेगमेंट का कुछ ऐसा अरेंजमेंट होता है कि जो लेग है वो हेड के आगे की तरफ पुश हो जाते हैं और एक बास्केट जैसे स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ताकि जब फ्लाइट के दौरान ये किसी भी insect को या किसी भी चीज़ को पकड़ सकें फ्लाइट के दौरान ही। जैसे कि इस स्ट्रक्चर में है, इस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं ये आगे सब सारे लेग जो है वो आगे आ गए हैं और ये किसी चीज़ को पकड़ के रखे हुए हैं। इसके बाद है सक्टोरियल लेग, जिन्हें हम क्लास्पिंग लेग भी बोलते हैं। इसमें tarsus जो है वो फ्लैट एंड रहती है और इसमें डिस्क जैसा होता है जो कि क्लास्पिंग के लिए यूज़ होता है ड्यूरिंग कोपुलेशन। कोपुलेशन के दौरान ये क्लास्पिंग में यूज़ किया जाता है। इस टाइप के लेग जो है वो फोर लेग होते हैं, वा-, मेल वाटर बीटल्स उनके फोर लेग होते हैं, उनके फोर लेग सक्टोरियल टाइप के होते हैं। जैसे कि इस स्ट्रक्चर में देख सकते हो, ये, ये जो स्ट्रक्चर है ये क्लास्पिंग के दौरान, कोपुलेशन के दौरान क्लास्पिंग करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद प्रोलेग और फाल्स लेग, जिन्हें हम स्यूडो लेग भी बोलते हैं। इस टाइप के लेग जो है वो थिक, फ्लैशी और सेगमेंटेड नहीं रहते हैं। ये जो है लास्ट जो लार्वल मोल्ट होता है उस टाइम पर ये इस टाइप के लेग शेड हो जाते हैं। और जो वन पेयर ऑफ प्रोलेग जो कि लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट पे पाया जाता है उसे हम एनाल प्रोलेग बोलते हैं या फिर उसे क्लास्पर बोलते हैं। जैसे कि ये स्ट्रक्चर, इसमें ये जो लास्ट वाला प्रोलेग है इसे हम क्लास्पर बोलते हैं। जो टिप होती है प्रोलेग की उसे हम प्लांटा बोलते हैं और जो इस प्लांटा पर एक हुक या क्लाव जो बॉर्न होता है उसे हम बोलते हैं क्रोचेट। इसका यूज़ जो है वो सरफेस पर क्राउलिंग या क्लिंजिंग के लिए यूज़ किया जाता है। इस टाइप के लेग जो है वो कैटरपिलर के एब्डोमिनल लेग जो होते हैं वो इस टाइप के लेग होते हैं। जैसे कि कैटरपिलर के एब्डोमिनल में लेग ही है, ये इनको स्यूडो लेग बोलते हैं। इसके बाद है foragial leg, जिन्हें हम कलेक्टिंग लेग बोलते हैं। इस टाइप के लेग हनी बीज में पाए जाते हैं। जो फोर लेग होते हैं हनी बी के, ये कंपाउंड आई को क्लीन, एंटीना को क्लीन करने में यूज़ किए जाते हैं और पोलन को कलेक्ट करने में। और जो मिडिल लेग होते हैं वो पोलन को कलेक्ट करने और विंग्स या स्पाइरेकल्स को क्लीन करने में यूज़ किए जाते हैं।
और जो हाइंड लेग होते हैं वो बास्केट लाइक होता है हाइंड लेग, जो कि पोलन या प्रोपोलिस को कैरी करने, कैरी करने का काम करते हैं फील्ड से हाइव तक, हाइव तक ले जाने का काम ये हाइंड लेग का होता है। क्योंकि इनमें जो बास्केट लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें ये उसको पोलन या प्रोपोलिस को रख लेते हैं। इस बास्केट लाइक स्ट्रक्चर को कोर्बिकुला बोलते हैं। और इसमें एक पोलन पेकर भी होता है हाइंड लेग में, जो कि यूज़ किया जाता है जो मिडिल लेग होते हैं या पोस्टेरियल पार्ट होता है बॉडी का, उससे पोलन को कलेक्ट करके उस कोर्बिकुला में डालने का काम करते हैं। ये जो लेग है foragial leg, इसमें ये कोर्बिकुला है ये, जिसमें ये पोलन या प्रोपोलिस को लोड करते हैं और हाइव तक ले जाते हैं। इसमें रख लेते हैं ये और अपने हाइव तक ले जाते हैं। इसमें बहुत सारे स्ट्रक्चर हैं जो कि आईज़ को क्लीन करने का, एंटीना को क्लीन करने का, विंग्स को क्लीन करने का काम करते हैं और ये हनी बीज में पाए जाते हैं। Thank you guys for watching this video. Video अच्छा लगा हो तो लाइक करना और कमेंट करना।